हेलो बच्चों, BKSCI channel में आपका पुनः स्वागत है। पिछले वीडियो में बृहस्पतिवार को मैंने अल्कोहलों के बनाने की विधियों के बारे में बताया था। आज अल्कोहलों के रासायनिक गुणों के बारे में आप लोगों को बताएंगे। हमारे सिलेबस में मेथिल ALCOHOL और एथिल ALCOHOL है। मैंने जो विधियां बताई थी उसमें एल्किल मूलक का प्रतीक आर प्रयोग किया है। उस आर की जगह पे आप अगर सी एच थ्री लगाते हैं तो सारी बनाने की विधियां मेथिल ALCOHOL बनाने की विधियों में कन्वर्ट हो जाएंगी, और अगर सी टू एच फाइव लगाते हैं तो एथिल ALCOHOL बनाने की विधियों में बदल जाएंगे। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी हम मेथिल ALCOHOL और एथिल ALCOHOL दोनों प्रकार के अल्कोहलों के रासायनिक गुणों को एक साथ बताएंगे, जिससे दोनों प्रकार के रासायनिक गुण आपको मेथिल ALCOHOL और एथिल ALCOHOL दोनों के रासायनिक गुण एक ही वीडियो में आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सकें। आर एल्किल मूलक का प्रतीक होता है, जैसा आप जानते हैं, पहले वीडियो में मैंने बताया था। आर का मतलब होता है सी एच थ्री मेथिल मूलक और C two H five ethyl मूलक। ALCOHOL क्या होते हैं इनके बारे में सब बताया था। अब अल्कोहलों को आर ओ एच से लिखा जाता है। सोडियम से क्रिया कराएं ALCOHOL की तो क्या होगा, आर ओ एच और आर ओ एच दो अणु ले लिए गए, इसकी दो एन ए से क्रिया कराई। जब दो एन ए से क्रिया कराई जाती है तो अल्कोहलों के दोनों एच एच टू के रूप में निकल जाते हैं। जो एन ए दो हैं वो एक ऊपर चला जाता है, एक नीचे वाले में चला गया, तो आर ओ एन ए नीचे आर ओ एन ए, तो दो आर ओ एन ए बन गए। इसको कहते हैं सोडियम एल्काक्साइड। अगर हम इस आर की जगह पे सी एच थ्री रख देंगे तो ये पूरी रिएक्शन बन जाएगी मेथिल ALCOHOL का रासायनिक गुण। अगर हम आर की जगह पे सी टू एच फाइव रख देंगे, इस समीकरण में जहाँ जहाँ आर है वहाँ वहाँ पे सी टू एच फाइव रख देंगे तो ये एथिल ALCOHOL का रासायनिक गुण बन जाएगा। C H three C double O S से क्रिया, <coughs> मतलब एस्टिक अम्ल से क्रिया। R O H ethyl alcohol होता है और एस्टिक अम्ल को हम उल्टा लिख लिए H C double O C H three. Alcohol का ओ एच और एस्टिक अम्ल का एच एक में निकल गया तो एच टू ओ बन गया। बचा R C double O C H three, R C double O C H three. इसको कहते हैं एल्किल एसीटेट। उसी प्रकार से आर के ए पे अगर हम सी एच थ्री रख लेंगे तो ये मेथिल ALCOHOL का रिएक्शन हो जाएगा और इस रिएक्शन में आर के ए पे अगर हम सी टू एच फाइव रख देंगे तो ये एथिल ALCOHOL का रासायनिक गुण हो जाएगा। एस्टिल क्लोराइड से क्रिया, आर ओ एच ALCOHOL है, एस्टिल क्लोराइड को हमने उल्टा लिख लिया C L C O C H three, वैसे तो C H three C O C L होता है तो इसको पलट करके हमने लिख लिया। ALCOHOL का एच और एस्टिल क्लोराइड का सी एल एक में एच सी एल के रूप में निकल गया। अब बचा R C double O C H three यानी एल्किल एसीटेट बन जाएगा। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से क्रिया, आर ओ एच ये क्या है, ALCOHOL है और ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक होता है C H three M G C L. इससे जब क्रिया कराई जाती है तो जो ALCOHOL का ऑक्सीजन होता है वो सी एच थ्री और एम जी के बीच में आ जाता है और एच जो है आर के साथ में चला जाता है तो आर एच बन जाता है और बन जाता है C H three O M G C L. ये आर एच जो है एल्केन है, आर एच को एल्केन कहते हैं। अगर हम यहाँ आर के ए पे सी एच थ्री रखेंगे तो ये मेथेन बनेगा, आर के ए पे अगर सी टू एच फाइव रखेंगे तो ये एथेन बन जाएगा। <coughs> ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण में ऑक्सीकारक प्रयोग किए जाते हैं। ऑक्सीकारक K two C R two O seven और H two S O four प्रयोग किया जाता है। K two C R two O seven और H two S O four जो है नवजात ऑक्सीजन देता है। ये नवजात ऑक्सीजन ALCOHOL से क्रिया करता है। ऑक्सीकरण के लिए एक निश्चित क्रिया नहीं हो सकती, इसके लिए हम दोनों मेथिल ALCOHOL और एथिल ALCOHOL की अलग-अलग आपको बता रहे हैं। ऑक्सीकरण की जो क्रिया होती है, जैसे methyl alcohol C H three O H से नवजात ऑक्सीजन से क्रिया होती है जो K two C R two O seven और H two S O four की क्रिया से प्राप्त होती है। तो यहाँ सी एच थ्री का एच और यहाँ ओ एच का एच और ये ऑक्सीजन मिल जाते हैं तो एच टू ओ बन जाता है। अब यहाँ बचा H C H two O बचा, सी एच टू ओ का एक एच पहले लगा लेंगे तो एच सी एच ओ बन गया, फॉर्मेल्डिहाइड बन गया।
C H three C H two H ये एथिल ALCOHOL है, इसकी जो ऑक्सीजन से उसी प्रकार से क्रिया होती है तो एच टू ओ निकलता है और C H three C H O acetaldehyde बनता है। कापर धातु के साथ 300 सेल्सियस पर गर्म करने पर अगर ALCOHOL को कापर धातु के साथ में हम 300 सेल्सियस पर गर्म करें तो हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। <coughs> इस क्रिया को विहाइड्रोजनीकरण कहते हैं। अगर टिप्पणी में आ जाता है विहाइड्रोजनीकरण क्रिया तो यही रिएक्शन हमको लिख देनी है। कापर धातु पर जब मेथिल ALCOHOL को प्रवाहित किया जाता है तो यहाँ का एक एच और यहाँ का एक एच एच टू के रूप में निकल जाता है। अब बन जाता है एच सी एच ओ यानी फॉर्मेल्डिहाइड। एथिल ALCOHOL को जब प्रवाहित किया जाता है तो यहाँ का एच और यहाँ का एच निकल जाता है तो बन जाता है एसिटल्डिहाइड। एच टू बनता है और एसिटल्डिहाइड बन जाता है। <coughs> सांद्र एच सी एल से क्रिया, Z N C L two zinc chloride के उपस्थिति में जब सांद्र एच सी एल से क्रिया कराया जाता है तो ALCOHOL का ओ एच और एच सी एल का एच एच टू ओ के रूप में निकल जाता है, आर सी एल बन जाता है। इसको कहते हैं एल्किल क्लोराइड। इस रिएक्शन में आर के पे अगर हम सी एच थ्री रखेंगे, पूरे रिएक्शन में यहाँ और यहाँ सी एच थ्री रख देंगे तो मेथिल क्लोराइड बन जाएगा। तो ये गुण हो जाएगा मेथिल ALCOHOL का। अगर सी टू एच फाइव रखेंगे यहाँ और यहाँ तो बन जाएगा यहाँ एथिल क्लोराइड और गुण हो जाएगा एथिल ALCOHOL का। ठंडे एच आई से क्रिया, हाइड्रोजन आयोडाइड से क्रिया। ठंडे एच आई में से जब क्रिया होती है तो आर ओ एच और दो एच आई लिए जाते हैं। इसमें एच आई का एच और ओ एच निकल गया एच टू ओ के रूप में, आई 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 टू के रूप में। अब एक एच बचा तो वो आर पे चला गया तो आर एच बन गया। आर एच क्या है? एल्केन है। यहाँ अगर सी एच थ्री यूज करेंगे तो ये मेथेन बनेगी, मेथिल ALCOHOL का रासायनिक गुण हो जाएगा। C two H five use करेंगे तो ये यहाँ यहाँ पे C two H five use करेंगे तो बन जाएगा एथिल ALCOHOL का रासायनिक गुण। एच आई से गर्म एच आई से क्रिया, गर्म एच आई से क्रिया एक ही एच आई यूज किया जाता है तो एच और ओ एच निकल जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा और आर आई बन जाएगा। ठीक, आर आई ये क्या है? एल्किल आयोडाइड। अमोनिया से क्रिया, आर ओ एच और एन एच थ्री अमोनिया होती है, इससे क्रिया कराएंगे, अमोनिया का एक एच ओ एच पे जाएगा तो एच टू ओ बन जाएगा, आर और यहाँ बचा एन एच टू तो आर एन एच टू, ये क्या है? प्राथमिक एमीन।
यहाँ सी एच थ्री यूज करेंगे तो मेथिल एमीन बनेगा, सी टू एच फाइव जो यूज करेंगे तो एथिल एमीन बन जाएगा। ढाई सौ सेल्सियस पर एल्यूमिना पर प्रवाहित करने पर अगर मेथिल ALCOHOL को एल्यूमिना पर प्रवाहित किया जाता है ढाई सौ सेल्सियस पे, तो इसका एच दो C H three O H, C H three O H दो अणु लिए जाएंगे। ऊपर वाले का एच, नीचे वाले का ओ एच निकल गया एच टू ओ के रूप में। अब बचा C H three O C H three, ये dimethyl ether, C H three O C H three dimethyl ether बन गया। ऐसे ही C two H five O H और C two H five O H ethyl alcohol लें, एल्यूमिना पर प्रवाहित करें तो ऊपर का एच नीचे का ओ एच निकल गया एच टू ओ के रूप में, C two H five O C two H five यहाँ पे बन गया। ये क्या है, di ethyl ether, di ethyl ether. सांद्र एच टू एस ओ फोर से क्रिया, सांद्र एच टू एस फोर से क्रिया जो होती है कई प्रकार से होती है। ठंडे में जब ALCOHOL और H two S O four दोनों ठंडे हों तो ये क्या होगा, ठंडे में क्रिया किस प्रकार से होती है। आर ओ एच और H two S O four को हम तोड़ लेते हैं H H S O four में। ALCOHOL का O H, H two S O four का एच निकल गया एच टू ओ में, और बचा क्या R H S O four. अगर यहाँ पे हम सी एच थ्री यूज करेंगे तो मेथिल ALCOHOL हो जाएगा, तो मेथिल हाइड्रोजन सल्फेट बनेगा। और अगर C two H five use करेंगे तो एथिल हाइड्रोजन सल्फेट बनेगा। <coughs> ALCOHOL के आधिक्य में जब ALCOHOL ज़्यादा हो तो ALCOHOL का आधिक्य होगा तो आर ओ एच और एच एस ओ फोर से क्रिया कराएंगे 140 डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो पहली क्रिया तो जैसे ऊपर ठंडे में हुई थी वैसे होगी, एल्किल हाइड्रोजन सल्फेट बन जाएगी या मेथिल हाइड्रोजन सल्फेट बन जाएगी। सी टू एच फाइव से कराएंगे तो एथिल हाइड्रोजन सल्फेट बन जाएगी। फिर उसकी क्रिया दूसरे ALCOHOL से होगी तो आर ओ एच और R H S O four की क्रिया होगी, तो ये वाला एच उस पर चला जाएगा तो एच टू ओ बन जाएगा, H two S O four बन जाएगा। अब यहाँ पे आर ओ बचा और यहाँ आर बचा तो आर ओ आर यानी ईथर बन जाएगा। आर के पे सी एच थ्री यूज करेंगे तो मेथिल डाई मेथिल ईथर बनेगा और C two H five use करेंगे तो डाई एथिल ईथर बन जाएगा। ये एच टू एस ओ फोर के साथ <coughs> एक सौ सत्तर सेल्सियस पर गर्म किया जाए तो R O H, R O H लिया गया, H two S O four लिया गया। 170 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तक जब गर्म किया जाता है तो क्या होता है, इस पे का एक एच इस ओ एच पे, इसका इसमें का एक एच इस ओ एच पे, तो वो H O H, H O H, H two O, H two O बन गया, तो टू एच टू ओ बन गया। आर आर तो आर का होल ट्वाइज और ये एस ओ फोर बाहर लग गया, तो ये हो जाएगा एल्किल सल्फेट।
एल्किल सल्फेट बन जाएगा। उपयोग, अल्कोहलों के क्या उपयोग होते हैं? तो उपयोग दो या तीन लिखने को आते हैं, इसके लिए ज़्यादा परेशान होने की <coughs> ज़रूरत नहीं है। जो हम रासायनिक गुण पढ़ते हैं उसमें जो जो चीज़ बनती है वही बनाने में, जैसे अभी हमने पढ़ा एल्डिहाइड बना तो एल्डिहाइड बनाने में, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनता है तो कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाने में, प्राथमिक एमीन बनाने में, विलायक के रूप में कार्बनिक यौगिकों को घोलने के लिए, ईंधन के रूप में, पेट्रोल में जो हंड्रेड परसेंट ALCOHOL होता है उसको मिला करके और गाड़ियों में डाला जाता है, चलाया जाता है गाड़ियों को। स्प्रिट बनाने में, जो अस्पतालों में यूज होने वाली स्प्रिट जो होती है उसको बनाने में भी अल्कोहलों का प्रयोग होता है। ये जो रासायनिक गुण हमने आपको बताए हैं बारह तेरह, ये रासायनिक गुण बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। ये क्या होता है, जब कैसे बनाओगे में भी पूछे जाते हैं। और ये मेथिल ALCOHOL और एथिल ALCOHOL दोनों के इतने में ही दोनों के ही रासायनिक गुण हो जाएंगे। बस करना ये है, आर की जगह पे अगर हम सी एच थ्री लगा देंगे तो मेथिल ALCOHOL के रासायनिक गुण हो जाएंगे, और आर की जगह पे अगर सी टू एच फाइव लगा देंगे तो एथिल ALCOHOL के रासायनिक गुण हो जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।